नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अगर आप Holi में अपने घर जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ज़रूरी है, जहां एक दो नहीं बल्कि 26 ट्रेनों के रूट जो हैं वो चेंज कर दिए गए हैं। दरअसल ये रूट चेंज करने की जो वजह है वो नॉन इंटरलॉकिंग की वजह है, जिसके कारण 26 ट्रेनों के जो रूट में बदलाव किए गए हैं। कौन-कौन सी रूटों में बदलाव किए गए हैं, कौन-कौन सी ट्रेनों के रूट बदले गए हैं, हम आपको विस्तार से इस वीडियो में बताते हैं। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने बताया कि दानापुर मंडल के क्यूल, लखीसराय, शेखपुरा स्टेशनों पर दोहरीकरण का कार्य किया जा रहा है कार्य किया जा रहा है इसके लिए नॉन इंटरलॉकिंग का भी कार्य किया जाना है। एक्सप्रेस और पैसेंजर ट्रेनों के परिचालन के विभिन्न तारीखों पर रद्द कर दिए गए हैं। इसके अलावा कई ट्रेनों की मार्ग में परिवर्तन भी किया गया है। 19 फरवरी 2023 को गाड़ी संख्या एक तीन चार एक पाँच मालदा टाउन patna एक्सप्रेस रद्द होगी। वहीं 20 फरवरी को गाड़ी संख्या एक तीन चार एक छः patna से मालदा टाउन एक्सप्रेस रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या एक तीन चार एक नौ भागलपुर से मुजफ्फरपुर एक्सप्रेस 19 फरवरी से 21 फरवरी तक रद्द रहेगी। वहीं गाड़ी संख्या एक तीन चार दो जीरो मुजफ्फरपुर से भागलपुर एक्सप्रेस 19 फरवरी से 21 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं अगर हम पैसेंजर ट्रेनों की बात करें तो गाड़ी संख्या जीरो तीन छः एक छः गया से जामलपुर स्पेशल ट्रेन 18 फरवरी से 21 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं गाड़ी संख्या जीरो तीन छः एक पाँच जामलपुर गया स्पेशल। अगर हम पैसेंजर ट्रेनों की बात करें तो गाड़ी संख्या जीरो तीन छः एक छः गया से जमालपुर स्पेशल ट्रेन 18 फरवरी से 21 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं गाड़ी संख्या जीरो तीन छः एक पाँच जमालपुर से गया स्पेशल ट्रेन 19 फरवरी से 22 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या जीरो पाँच पाँच एक जीरो जमालपुर से सहरसा स्पेशल 18 फरवरी से 21 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं गाड़ी संख्या जीरो पाँच पाँच जीरो नौ सहरसा से जमालपुर स्पेशल 19 फरवरी से 22 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। गाड़ी संख्या जीरो पाँच चार जीरो चार गया से जमालपुर स्पेशल ट्रेन जो है 19 फरवरी से 22 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं गाड़ी संख्या जीरो तीन तीन आठ पाँच झाझा से गया स्पेशल ट्रेन 19 फरवरी से 21 फरवरी 2023 तक रद्द रहेगी। वहीं परिवर्तित मार्ग से चलाई जाने वाली ट्रेनों में 18 फरवरी को आनंद विहार से खुलने वाली गाड़ी संख्या एक तीन चार तीन जीरो आनंद विहार से मालदा टाउन एक्सप्रेस का परिचालन परिचालन परिवर्तित मार्ग मोकामा से बरौनी बाईपास से मुंगेर ब्रिज कटिहार मालदा टाउन के रास्ते चलेगी। 20 फरवरी 2023 को भागलपुर से खुलने वाली गाड़ी संख्या 22948 भागलपुर से सूरत एक्सप्रेस का परिचालन परिवर्तित मार्ग रतनपुर से मुंगेर ब्रिज से बरौनी बाईपास मोकामा के रास्ते चलेगी। 18 फरवरी 2023 को सूरत से खुलने वाली गाड़ी संख्या 22947 सूरत से भागलपुर सूरत से भागलपुर एक्सप्रेस का परिचालन परिवर्तित मार्ग मोकामा से बरौनी बाईपास से मुंगेर ब्रिज से रतनपुर के रास्ते चलेगी। 19 फरवरी और 20 फरवरी को 2023 को भागलपुर से खुलने वाली गाड़ी संख्या एक दो तीन छः सात भागलपुर आनंद विहार टर्मिनल से विक्रमशिला एक्सप्रेस का परिचालन परिवर्तित मार्ग रतनपुर से मुंगेर ब्रिज से बरौनी बाईपास से मोकामा के रास्ते चलने वाली है। तो हमने आपको बताया कि कौन-कौन सी ट्रेनें जो हैं वो कौन-कौन से रूट से चलने वाली हैं और कौन-कौन से ट्रेन कब और किस समय पर चलने वाली है, किस किस दिन पर इन ट्रेनों का जो रूट है वो चेंज किया गया है। वहीं नॉन इंटरलॉकिंग कार्य के कारण इन ट्रेनों का जो है रूट बदला गया है। वहीं अगर आप घर जाने की तैयारी में लगे हैं तो आपके लिए खबर बेहद ज़रूरी था जानना कि कौन-कौन सी ट्रेनों के जो रास्ते हैं वो बदले गए हैं। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।